इनसे फिनॉल कैसे प्राप्त करेंगे, तो आइए देखते हैं इसको कि यह फिनॉल बनाने की औद्योगिक विधि है, यानी बड़े स्तर पर फिनॉल जो है इसी विधि द्वारा तैयार किया जाता है। इस विधि में फिनॉल के साथ साथ एसीटोन भी प्राप्त किया जाता है, यानी इस विधि में हम दो चीज़ें प्राप्त करते हैं। एक तो इसमें जो है आपका फिनॉल प्राप्त होता है इस तरीके से, और दूसरा acetone C S three C O C S three यानी प्रोपेन टू ओन हमें मिलता है। इस विधि को हॉक प्रोसेस भी कहते हैं, क्योंकि हेनरी हॉक ने इस प्रोसेस का प्रयोग किया था अलग तरीके से, तो इसलिए इसको हॉक विधि भी कहा जाता है। अब होता क्या है इस विधि में, आइए इसको देखते हैं। इस विधि में क्यूमीन, यानी इस विधि में क्यूमीन जिसको आइसोप्रोपिल बेंजीन भी कहा जाता है, की क्रिया किससे कराई जाती है? वायु से, यानी हवा से, ऑक्सीजन से। वायु का मतलब यहाँ पे क्या है? ऑक्सीजन। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कराई जाती है, जिससे क्या प्राप्त होता है? क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड। क्या प्राप्त होता है? क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड प्राप्त होता है, जो जल अपघटित होकर, जल अपघटित का मतलब किसके साथ रिएक्शन? एच टू ओ और एच प्लस के साथ रिएक्शन करने के बाद ये क्या देता है? फिनॉल तथा एसीटोन हमको देता है। आइए इसका रिएक्शन देखते हैं किस तरीके से इसमें रिएक्शन होता है। यानी हम सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि जैसे हमारे पास ये बेंजीन रिंग है इस तरीके से, और ये हमारा होता है सी एच, यहाँ पे सी एस थ्री और इधर सी एस थ्री। ये है आपका क्यूमीन, इसका नाम है क्यूमीन, या इसको हम बोलते हैं आइसोप्रोपिल बेंजीन। क्या नाम बोलते हैं इसको? Isopropyl benzene, isopropyl benzene. इसकी अभिक्रिया करानी है किसके साथ? O2 के साथ। किसकी उपस्थिति में? सनलाइट, यानी एच न्यू फोटोन की उपस्थिति में। तो हमारे पास यहाँ पर एक बीच में मध्यस्थ बनता है, इंटरमीडिएट बनता है। वो कैसा इंटरमीडिएट है देखेंगे। यहाँ पर हमारे पास C है, यहाँ सी एस थ्री है इसी तरीके से, और यहाँ पर सी एस थ्री है इसी तरीके से, और इनके बीच में हमारा ऑक्सीजन इस तरीके से चला जाता है। तो ये जो यौगिक हमारा बनता है, इस यौगिक का नाम है क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड। इसका क्या नाम है? क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड, हाइड्रोपरऑक्साइड। ये है क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड। इसकी अभिक्रिया हमें आगे करानी है किसके साथ? H two S O four और वाटर के साथ। तो यहाँ पर हमारे पास दो उत्पाद हमें मिल जाते हैं क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड पर जब इसकी अभिक्रिया या इसका जल अपघटन किया जाता है, तो एक तो इसमें मिलता है फिनॉल यानी दूसरा जो है यहाँ से ये अलग हो जाता है पूरा का पूरा हिस्सा, इतना हिस्सा ये, इसको ऐसे समझ सकते हैं कि ये वाला हिस्सा पूरा यहाँ से अलग हो गया और ये ओ एच इस पे जाके जुड़ गया। प्लस हमारे पास क्या बचा, इतने हिस्से को देखते हैं यदि हम, तो हमारे पास बचता है C S three C double bond O C S three, इसका नाम है एसीटोन और इसका नाम है फिनॉल। तो ये इस तरीके से एक बड़ी इम्पॉर्टेंट अभिक्रिया है और जो हमारे Uttarakhand Board में पूछी जाती है, तो इसको आप जो है समझ लीजिए और याद कर लीजिए।